नमस्कार दोस्तों, आज की नई वीडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत करते हैं। मेरा नाम है रविंदर। दोस्तों आज की वीडियो में बात करेंगे जियो की ब्लैंक सिम कार्ड के प्राइस के एक नए अपडेट के बारे में। दोस्तों यदि आप भी एक जियो के नए रिटेलर हैं या आप एक जियो के पुराने रिटेलर हैं तो दोस्तों आप सभी को पता है कि जियो कंपनी सभी रिटेलर को फ्री में सिम कार्ड दे रही है। दोस्तों आने वाले कुछ ही महीनों में अब आपको जियो की ब्लैंक सिम कार्ड का पैसे चुकाने होंगे। तो दोस्तों आज को हम चर्चा करेंगे इसी विषय के ऊपर। तो दोस्तों चलिए वीडियो में बने रहना, अंत तक जरूर देखना। वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक जरूर कर दें और मुझे comment करके दोस्तों जरूर बताना कि आज का ये पूरा का पूरा वीडियो आपको कैसा लगा है। दोस्तों जैसे कि आप सभी को पता है कि जियो कंपनी जियो पोज लाइट के रिटेलर को जियो का ब्लैंक सिम कार्ड दस रुपए में देती है। और वहीं बात करते हैं जियो के रिटेलर के बारे में। दोस्तों यदि आप एक जियो के नए रिटेलर हैं या आप एक पुराने रिटेलर हैं तो आपके डिस्ट्रीब्यूटर की तरफ से आपको जियो का ब्लैंक सिम कार्ड फ्री में दिया जा रहा है। और दोस्तों यहां पर जियो कंपनी की तरफ से आए एक नए अपडेट में अब जियो पोज प्लस के रिटेलर को भी पर सिम के हिसाब से पैसे चुकाने पड़ेंगे। अब दोस्तों यहां पर पर सिम के हिसाब से कितना पैसा देना पड़ेगा जियो पोज प्लस के रिटेलर को, तो दोस्तों यहां पर जो खबर निकल के आ रही है, यहां पर जो है जियो पोज प्लस के रिटेलर को एक सिम कार्ड का पांच रुपए के हिसाब से पैसे देने होंगे। अब दोस्तों मैं आपको बता दूं कि इसके इस रूल को लाने का कारण क्या है। जैसे कि आप सभी को पता है कि यहाँ पर एयरटेल कंपनी एक सिम कार्ड का पांच रुपए चार्ज करती है। वहीं बात करते हैं वीआई कंपनी भी एक सिम कार्ड का पांच रुपए चार्ज करती है। और बात करते हैं कि बीएसएनएल कंपनी का, तो दोस्तों रेट कहीं भी फिक्स नहीं है, कहीं पर बीस रुपए है, कहीं पच्चीस रुपए है, कहीं तीस रुपए है, तो कहीं पर पैंतीस रुपए है। तो दोस्तों यहाँ पर जो है मान लीजिए यदि कोई भी रिटेलर जियो का ब्लैंक सिम कार्ड फ्री में खरीदता है तो वो उसकी कदर नहीं करता है। यहाँ पर मार्केट के अंदर देखा गया है कि यहाँ पर जियो कंपनी की तरफ से एक सर्वे में पता चला है कि यहाँ पर ज़्यादातर जो रिटेलर हैं वो एयरटेल, वीआई और बीएसएनएल की सिम को काफ़ी ज़्यादा संभाल के रखते हैं और जो भी उनके पास जियो का सिम कार्ड होता है उसको वो जो है इतना संभाल के नहीं रखते हैं। यानी मान लीजिए उनको एक जो है यानी सिम के कवर की आवश्यकता पड़ी तो वो जियो की सिम को जो है तुरंत ही पैकेट को फाड़ देंगे और उसके अंदर से जो है उसके सिम के कवर को निकाल लेंगे। तो दोस्तों ऐसे में जो है मार्केट के अंदर काफ़ी ज़्यादा सिम कार्ड जो है ऐसी प्रकार से लॉस हो रही हैं। तो दोस्तों यहाँ पर जियो कंपनी की तरफ से भी ये फैसला किया गया है कि यहाँ पर जियो के रिटेलर को भी जियो का ब्लैंक सिम कार्ड जो है अब पाँच रुपये का पड़ने वाला है। तो दोस्तों यदि आप एक जियो पोस्ट प्लस के रिटेलर हैं तो आपके लिए बुरी खबर है। तो दोस्तों यदि आपको ये खबर कैसी लगी है मुझे comment करके दोस्तों जरूर बताना। तो दोस्तों चलिए आज की वीडियो में इतना ही, मैं लेता हूँ इजाजत, मिलेंगे आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।